वेल्कम टो माई निव यूटूब चैनल ए एन एस बाइकर्स में आप सब लोगों का स्वागा थे हर इंडियान बाइकर्स का डीम होता है और बाइक से टूड करके एक बले लादा घूम आये और इसलिए आज वीदियो टाग टोपिक है टॉप टेन बेस्ट बाइक फ़र ले लादाक टूरिंग 2020 अन 2021 में मैं दस बाइक का नाम बोलूँगा जिससे आप लोगों कीजिली लादाक टूर कर सकते हैं ये बाइकों का रैंक्टिंग किया है उसके इंजिन पर्फॉर्मेंस पाइस के हिसाब से मेरे इस लिस्ट के हिसाब से नमबर टेन पे जो वाइक है बाजस पर सट टू टॉइंटी एप यह सिक्स मोडल हाली में लॉंच हुआ है इसमें आप लोगों को मिलता है टूटॉइंटी सीशी का इंजिन जिसमें मैक्स पाउट जेनरेट होता है 19.8 बि इसमें आप लोगों को मिलता है ओयल को सिंगल सिलिंडर और इंजिन इसमें मिलता है 15 लीटर कैपसिटी वाला फ्यूल टैंक जिसका अबरेंस माइलेश देता है 40 तो 42 गेम पेल तक इसका फॉंट रेयर दून ही टायर का टायर 17 इंचिस का है और फॉंट में आपको 280 mm का डी डीश मिलता है अर्डियर में 230 mm का डीश वी डूल चैनल एबीएस 5.7 से लेकर 5.8 तक के हाई टो का बंदा इसमें आराम से तूड कर सकता है इसका हैंडिलिंग बेकिंग बहुत ही अच्छा है इसके बाद मेरे लिस्ट में नमबर 9 पे आता है बजास अबेंचर 220 जिसमें आ इसमें मैक्स पाउज मिलता है 18.4 पीश पी ए 8,000 आर्पीम के मैक्स टॉप और 17.55 न्यूटन मीटर से 7,000 आर्पीम पे जिसमें 13 लेकर का फ्यूल टंग मिलता है जो थोड़ा कम है बट इसमें अबारेस माइलेस मिलता है चलिस से पैस्तलिस के एम पेल तक इसमें भी आपक जो डूबल चैनल एबीएस का फाइदा मिलता है और इस पाइल का हैंडेलिंग बहुत ही इजी है इसमें सौर्ट टाइडर भी इजी लिट डूट कर सकते है जिसमें रियर टायर 15 इंचिस का है और रियर में जो डीश है और 130 mm का और फॉन में जो डीश है 280 mm का और इसका और 10.5 1.45 मेरे इस लिस में नमबर एट पार है या महा एपसे 25 जिसमें मिलता है तू फॉर्टी नाइन सेची का इंजिन मैक्सिमाम पावर अंचेनरेट होटा है तू एंटीन पॉइंट पॉइंट बीएस पी 8000 rpm पे एंट टॉइंटी पॉइंट वन न्यूटन मीटर तॉर्क 6000 rpm इंजिन मिलता है इसमें 14 लेक्टर का फ्यूल टैंग मिलता है और टॉइंटी एट के इंपेंल का आवरेश्ली माइलेस मिलता है वोनार के हिसाब से टाइट के बार करेके दोनों में 17 इंचिस का ड्यूपलेस टायर मिलता है एफॉर्ड में 282 mm का ड्यूपलेस मिलता है और इसका एक स्वर्ण पाई से 1.4 से 1.5 लग तक बाई का टोटल वेट 155 के जिसमें इजिली यह हैंडेलिंग और बेकिंग सिस्टेम बहुत मैं से इजिली डाइब कर सकते है सब के बाद नंबर सेबेन पे आता है बाजास के गोर्ण से हाली में लांज हुआ डॉमिनर 250 जिसमें 248.8 CC का इंजिन इंगल सिलिंडर फोर स्टोक लिकोईट कुल वेस जिखल में मैक्सिमाम टर्क जेनरेट होता है 23.5 नूटन मीटर 6500 रपीमप और मैक्सिमाम पाउर जेनरेटेट होता है 26.6 वेस्प 1500 रपीमप विशिक्स बीट ग्यार बॉक्स और में 17 इंगिंज का त्यूपलेस टायर मिलता है विड डूल चैनल एबीएस जिसका ओन रोट पाइस है 1.87 लैक्स और बाइक का टोटल वेट है 180 केजी जिससे आप इजिली लाडर कूर कर सकते है और इजिली हैंडेलिंग भी कर सकते है बाट इसका फ्यूल टैंक थोड़ा छोटा है इसमें 13 लिटर अर पेक्टल पासिटी है और माइलेस एवरेस माइलेस के बाद कर दो माइलेस 35 से 38 तक दे देता है बाट ओनर के ऊपर निर्भर सिल है बाट मेरे लिट्स पे नमबर 6 पोजिशन पे है के टीम डूर 250 एंड 390 दोनों ही बाइक टूरिंग के लिए बहुत ज़्यादा यूज होता है इसमें एक पॉब्लेम है बाट का पार्स अवेलेबल नहीं मिलता है सब एरिया पे के टीम 250 एक ही बात करें तो उसमें आपको मिलता है 248.8 CC का इंजिन में मैक्सिमाम पावर 30 BSP 9000 RPM पे और मैक्सिमाम टॉर्क 40 Nm 7500 RPM पे मिलता है वीट 6-bit लियार बॉक्स सिंगल सिलिंडर लिकूइड कूल FI इंजिन पे बेस्ट है और के टीम का बेकिंग सिस्टेम जबरदास थे और डूक 250 का अबरेस माइले से 35 और दोनों में फ्यूल कापासिटी इं मिलता है 13.5 लिटर का डूक 250 का टोटल है ओट है 160 को केजी जिसको आप इजिली हैंडेल कर सकते है इसके बाद दियू 390 पे आता हूँ जिसमें आप लोगों का मिलता है 373.2 CC का इंजिन में मैक्सिमाम पाउर मिलता है 42.9 BSP 9000 rpm और मैक्सिमाम टॉर्क मिलता है 37 न्यूटन मीटर 7000 rpm माइलेस के बात करे दो इसमें मैक्सिमाम माइलेस मिलता है 25 सेकोंड ची 6 km पेल तक और इसका वेट है 167 केच दोनों में ही ट्यूबलेस टाया और विट डूबल चैनल ABS डूबल डिस मिलता है फॉन डिस साइज है 320 mm और रियर में मिलता है 220 mm का डिस आप पाइजिं की बात करे तो गूफिप्ते का एक सों पाइसे 2.05 लाक्स और इस लिस्ट में नंबर 5 पोजिशन में है जाबा स्टेंडर जिसमें आप लोगों को मिलता है 293 cc का इंजिन में मैक्स पाउट चेनरेट होता है 27 BSP और मैक्सिमाम टोड़क होता है 28 Nm जिसमें आप लोगों को 6-bit DR टर्समिशन मिलता है फ्यूल कापासिटी है 14 लिकल का अर्याबरेस माइलेज देता है 35 kmpl तक जाबा स्टेंडर का अन्रोड पाइस है 1.74 से लेके 1.8 लाक्स तक जाबा स्टेंडर में आप सब लोगों को रोयल इंफिल्ड पुलेट और रोयल इंफिल्ड इलेक्टा जैसा ही फिल आएका इसका ह पॉब्लेंग इंग बेकिन शिस्टेंड बहुत अच्छा है विद्डूल चैनल एबीएस मिलता है 5.7 से लेकर 5.8 तर्थ के राइडर भी इसे एजिले हैंडेल कर सकते हैं बास टेंडर में आप सब लोगों को रोयल इंफिल्ड पुलेट और रोयल इंफिल्ड एक्टा जै में इस बाइक का पार्स मिलना थोड़ा डिफिकल हो सकता है नंबर 4 की बात करें तो इने बहुत सोचने के बाद नंबर 4 पोजिशन पे राखा है डॉमिनर 400 को जिसमें आप लोगों को मिलता है 373.3 cc का इंजिन 4 श्टोक सिंगल सिलेंडर लिकूइड कूलिंग बेस इस इ पर मिलता है 38.8 bhp 860 a 500 rpm में मिलता है 13 ले टर का फ्यूल के पासिटी वाला फ्यूल टैंक और जिसका माइले से 27 kmpl तक फॉनर बाइक का खाजबाग एही है इसको कर आप सीटी राइट भी कर सकते है और एजिले टूर पे भी जा सकते है पीकाप बहुत ही मस्त है लाइक के अब लोगों को मिलता है 13 ली टर्स का फ्यूल टैंड जिसमें फ्यूल क्वेपासिटी थोड़ा कम है इसलिए टूरिंग के लिए थोड़ा पॉप्लेम केट करता है बाट ओवर ओल एबाइक मस्त कोई टूरिंग के लिए और सिटी राइटिंग के लिए एबाइक चुस करन चाता है तो मेरे ख्याल से यह बाइक नांबर वन पर आता है में मिलता है ठीरी 20 mm का डिश अर्डियर में मिलता है 230 mm का डिश विट डूल चैनल एबिएस इसका बेकिन सिस्टें जबरतास थे पाइजिंग के बात आये तो इस बाइक का ऑन्रोट पाई से 2.20 लैक्स और एक स इससे बाइक का डिमान बहुत ही ज़ादा है इसके बाइठ मेरे लीस में नमबर थीरी पोजिशन पर आता है रौयल इंफिल कासिक तरी 50 and काशिक 500 और इसके साथ में थंडरबाद 350X के बारे में भी धोड़ा बोलूंगा पहले में आता हूँ रोयल इंफिल काशिक 350 के बारे में काशिक 350 में आप लोगों को मिलता है 446 CC का इंजिन जिसमें मैक्स पाउर्ट जेनारेट होता है 19.1 बीएस्पी 5,220 रपीम पे और मैक्सिमाम टॉर्ट कोटा है 28 न्यूटन मिटर 4000 रपीम जिसमें 4 स्टोक सिंगल सिलिंडर एयर कूल बेस इंजिन मिलता है जिसमें 13.5 लिकालिट का फ्यूल टैंक मिलता है और जिसका अबरेस माइलेस है 35 से लेकर 40 तक बीएस्पी 6 मोडेल में थोड़ा माइलेस का डिफारेंस देखने मिलेगा और बाइक का टोटाल वेट है 195 केजी जो थोड़ा हेवी है बाइक का सीट हाइट है 800 मिलीमीटर जिसमें 5.6 से लेकर 5.8 तक के बंदे इजिली टूड कर सकते है ले लड़ा टूड के लिए सबसे जाता है यही बाइक देखने को मिलता है का एक स्वरूम पाइस है 1.6 से लेकर 1.85 लैक तक के बाद में आता हूँ रोयल इंफिल कासिक 500 के बाड़े में आप लोगों को मिलता है 499 CC का इंजिन जिसमें मैक्स पाउर जेनरेट होता है 27 बीस पी और इसमें 13.5 लेटर का लेता है 25 केमपेल स्पाइट का बाड़ सीठाइट भी रोयल इंफिल कासिक 350 के जैसा ही है इसका 1.28 से 1.9 लैक तक पर बाद में आता हूँ थंडर बाद 350 एकस के बाड़े जिसमें रोयल इंफिल कासिक 350 जैसा ही सेम इंजिन मिलता है बीस चीस होने के करण अन इसमें एफ इंजिन का फेसेलिटी भी मिलता है इसमें एक पास पॉइंट ए है कि इसमें 20 लिटर का फ्यूल टैंक मिलता है एक शोरूम पाइस है 1.65 से 1.75 लैक तक बाद बाद बाइकों का बेकिन सिस्टेम के बाद करें तो दोनों यह तरह डूल डिश मिलता है विद डूल चैनल एब इसमें एक जाना माना बैंड है हर्श शाहर में इसका शोरूम मिलेगा ही मिला इसब इसका पाठस हर जगा यह जीली मिलता है इसलिए ज्यादा तो लोग इस बाइक को ही ले जाना पसंद करते हैं और इस बाइनका हैंटेलिंग भी बहुत मास ते तेरे लिस्ट के अनुसान नमबर 2 पे जो बाइक है KTM के तरप से हाली में लॉंच हुआ KTM Adventure 3.9 चाली ए बाइक नमबर 1 पे होना चाहे था बट इसका स्पाइस बहुत ज़्यादा है इसलिए ए बाइक को मैंने नमबर 2 पे ट्रांसफर किया मिलता है 373 CC का 390 और RC 390 जैसा सेम इंजिसमें मैक्स पावर जेनरेट होता है 42.3 BSP और मैक्सिमाम टर्क जेनरेट होता है 37 Nm इसमें आप लोगों को 4 स्टोक सिंगल सिलिंडर लिकूइट कूलिंग इंजिन मिलता है विट 6 पीट गियार बॉक्स के साथ अब फ्यूल कपासिटी की बात करें तो इसमें 14.5 लिकार की फ्यूल टैंग मिलता है जिसमें अबरेशली माईलेश देता है 28 से लेकर 29 KMP तक के फ़ौन में मिलता है 19 इंचिनिंस का ٹूपलेस टायर और यार में मिलता है 17 इंचिनिंस का टूपलेस टायर आप इसके बेकिंग की बाद करें तो डूल डिस्ट मिलता है विद डूल चैनल ABS पॉन डिस्ट का साइज है 320 mm और रियार डिस्ट का साइज है 230 mm KTM Adventure 390 का ओन रोट पाईज है 3.58 लाक्स एन 1.25 पाईज है 3.03 लाक्स इस लिक्स में सबसे ज़्यादा कोस्ली बाईग एही है इस बज़ा से इस बाईग को मैंने नमबर 2 पे रखा है Adventure 390 का खास बात एह है कि का सस्पेंशन जबर दर्स थे उठ चाए जैसा भी हो ए बाईग से आप इजीली टेबल कर सकते है के बाद मेरे लिस में नमबर 1 पोजिशन पे आता है Royal Infield Himalayan ए एज लिस में आक्रिवाइक है इसमें आप लोगों को मिलता है 411 CC का इंजिन पाउर मिलता है 24.3 बीएसपी 6500 रपीम मैक्सिमाम टॉर्क मिलता है 32 न्यूटन मीटर 4500 रपीम इसमें मिलता है 4-stroke single cylinder air cool engine 5-speed rear box के साथ fuel capacity की बाद करें तो इसमें 15 लिक्रगार का tank मिलता है और mileage easily 30 kmpl तक दे देता है टायरो की बाद करें तो phone में 21 इंचिस का एंडियर में 17 इंचिस का टायर मिलता है इसमें एक पॉपले में 2 प्लेज नहीं है इसमें में dual dish मिलता है phone में 300 mm का एंडियर में 240 mm का dish मिलता है with dual channel air भी है फिल्ठ हिमा लायन का एक सोरों पाइस है 1.89 से 1.94 लाग तक और अन्रोस पाइस है 2.27 से 2.32 लाग तक शाली 25 के बाज़ा से ही मैंने ए बाइक को नमबर 1 पे रखा है 5.7 से लेका 5.8 तक साइडर सी से इजीली डाइब कर सकते है हर शायर में royal infil का स्टोर है इसलिए इसके पार्स इजीली मिल सकता है यह भी एक रिजन है इसको नमबर 1 पोजिशन देने के पीछे झाली 25 के बाइब कर सकते है